नमस्कार दूस्तों बूल्सकाई में आपका स्वागत है सेहतमन्द और हेल्दी रहने के लिए आपका खानपान बहुत पोश्टिक होना चाहिए खाने पीने के शौकीन लोग कई बार कुछ ऐसी चीजे एक साथ खा लेते हैं जो सेहत के लिए नुकसान दायक होती है कुछ फूड प्रोडक्स ऐसे होते हैं जिनने एक साथ खाना फायदे की जगा नुकसान का सौधा होता है चिकन और नौनवेच खाने को लेकर आपने बहुत सी बाते जरूर सुनी होंगी कई लोगों का मानना है कि नौनवेच खाने के बाद या खाते समय दूद दही जैसी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए लेकिन क्या आपको पता है कि चिकन के साथ मचली कहना सेहत के लिए सुरक्षित है या नहीं आईए जानते हैं इसका जबाद मचली और चिकन दोनों ही बेहतरी नौनवेच फूड्स हैं दोनों में प्रोटीन परियापत मातरा में पाया जाता है शरीर को हेल्दी रखने के लिए लोग मचली और चिकन का सेवन करते हैं Non-vege खाने वाले लोग मचली को starters के रूप में खाते हैं और उसके बाद chicken या mutton का सेवन करते हैं. चिकन और मचली एक साथ खाने के सवाल को लेकर doctors कहते हैं कि मचली और चिकन एक साथ खाने का चलन बहुत जगों पर हैं. तरसल ऐसा नहीं कहा जा सकता कि मचली और चिकन एक साथ खाना सेहत के लिए नुकसान दायक है, चुकि हर इंसान का शरीर अलग-अलग तरह के फूर्स को लेकर अलग तरीके से रियक्ट करता है। मचली और चिकन में मौजूद प्रोटीन अलग-अलग तरह के होते हैं, इसलिए ऐसे लोग जिन्हें पाचन से जुड़ी समस्याई या एलर्जी हैं, उनके लिए ये कॉम्बिनेशन नुकसान दायक होता है। हाँ ये जरूर है कि मचली और चिकन खाते समय आप इन बातों का दिहान रख सकते हैं। हाल दी फूट से परहिज रखने से आपका शरीर बेमारियों की चपेट में नहीं आथा। अगर आपको खानपान से जुड़ी कोई भी समस्याई तो चिकन और फिच एक साथ खाने से पहले अपने डॉक्टर की सलाथ जरूर ले। अगर ये जनकारी पसंद आयो हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले।